हाय फ्रेंड्स, गणपति जी की जो मैंने रिचुअल आप लोगों को बताया था, एक हल्दी एक चुटकी हल्दी से उनको तिलक करने का, उसकी एक और सक्सेस स्टोरी है। एक तो मैंने पहले ही शेयर कर दिया आप लोगों को, और ये रिचुअल बहुत काम कर रहा है। जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है, गणपति जी अभी भी बैठे हुए हैं, गणेश चतुर्थी में अभी टाइम है, उनके विसर्जन में अभी टाइम है, तो प्लीज़ आप लोग ये कर लीजिए, नहीं तो एक साल <laughs> वेट कीजिएगा, फिर अगले साल हो पाएगा। आइए सुनते हैं इनकी सक्सेस स्टोरी। ये लिखती हैं, हेलो मैम, कैसे हो आप? यूनिवर्स और गणपति भगवान की ब्लेसिंग से आज मैं अपनी सेकंड सक्सेस स्टोरी आपसे शेयर करने जा रही हूँ। मैम, आपने गणेश चतुर्थी का जो हल्दी और दुर्वा वाला रिचुअल करने को कहा था, मैं वो रिचुअल गणेश चतुर्थी के फर्स्ट डे से रोज़ कर रही हूँ मैम। इसके साथ मैम मैंने गणपति जी के पास एक पेपर पे अपनी तीन विशेज़ भी लिख के रखी थी और आज सेवेंथ डे है चतुर्थी का मैम, और मेरी एक विश आज पूरी हो भी गई है। आ, मेरा प्रमोशन हो गया आज और ट्वेंटी परसेंट हाइक हुई सैलरी में। मैं बहुत खुश हूँ मैम। आज गणपति जी ने मेरी विश पूरी कर दी। Thank you, thank you, thank you Ganpati ji, thank you universe. And ma'am really आप बहुत अच्छे हो जो सबकी हेल्प कर रहे हो। आपको बहुत सारी ब्लेसिंग्स मेरी तरफ से ma'am. Thank you so much, love you ma'am. Please pray for me ma'am, मेरा पार्टनर वापस आ जाए मेरी लाइफ में, या श्योर डेफिनेटली ज़रूर आएगा। ओके, जब आप लोग रिचुअल्स करते हो पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हो तो वो काम करेगा ही, चाहे फिर वो थोड़ा टाइम लगा के करे या तुरंत कर दे, पर काम तो ज़रूर करेगा। पॉजिटिव रहिएगा। ओके, किसी भी तरह से वो रिचुअल्स आपको हेल्प कर सकते हैं आपकी लाइफ में, तो कभी भी अपना विश्वास मत खोइए। बहुत से लोग होते हैं कि हमने इतने रिचुअल किए कुछ काम नहीं किया, ऐसा मत सोचिए। हर रिचुअल आपके बेनिफिट के लिए ही है। कुछ वक्त गुजरने दीजिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कि ये जो रिचुअल था उसने मुझे कैसे ब्लेस किया, कितना अच्छा है हुआ है मेरे साथ। ओके, सो विश्वास के साथ कीजिए। और ये सक्सेस स्टोरीज़ भी मैं इसलिए यहाँ पे सुना रही हूँ ताकि आप लोगों को विश्वास हो कि जो भी रिचुअल्स हम करते हैं या हम बता रहे हैं उनके इफ़ेक्ट्स हैं और लोगों को मिलते हैं। और यस, बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज आई है, एक एक करके डेफिनेटली शेयर करती जाऊँगी। So that's all guys, thank you so much and God bless you all.